Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं एक ऑथेंटिक बंगाली रेसिपी आपसे शेयर करने वाली हूँ जो कि परवल से बनती है और बहुत यम लगती है और ये बंगाली रेसिपीज़ में बहुत बहुत ज़्यादा फेमस है। तो चलिए दोस्तों, झटपट बनाते हैं दही परवल यानी doi potol. तो दोस्तों चलिए देखते हैं क्या चाहिए हमें। सबसे पहले तो परवल चाहिए और ये मैंने करीब 250 ग्राम परवल ले लिया, जिसको छील के अच्छे से धुल के मैंने स्लिट लगा लिया है। अब इसको थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल के मैरिनेट करके 5-7 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए, करीब 1 टीस्पून मैंने नमक डाला है और 1 टीस्पून ही मैंने हल्दी डाली और इनको बहुत अच्छे से जो है मिला लेना है ताकि अच्छे से कोटिंग हो जाए। और अब मैं जो है एक कढ़ाई को गरम कर रही हूँ, उसमें मैंने सरसों का तेल डाल दिया। और दोस्तों ये रेसिपी जो है सरसों के तेल में ही अच्छा लगता है, तो अगर आप चाहो तो और तेल में भी बना सकते हो, पर अगर पॉसिबल हो तो आप प्लीज़ सरसों के तेल में ही बनाना। तो तेल जब स्मोकिंग पॉइंट पे आ गई है तब मैंने आंच थोड़ा सा धीमा करके और उसमें परवलों को डाल दिया है। अब मध्यम आंच पे मुझे परवलों को अच्छे लाल होने तक फ्राई करना है। और ये जब तक फ्राई हो रही है मैं तब तक जो है अपनी स्पाइस मिक्स जो है बना ले रही हूँ। और इसके लिए मैंने एक छोटी सी कटोरी ले लिया, उसमें मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है और लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, कश्मीरी रेड चिली पाउडर भी डाल दिया है और ज़ीरा पाउडर डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब इन सब को जो है अच्छे से मैं थोड़े थोड़े पानी डाल के एक स्लरी सा पेस्ट बना लूँगी। और देखिए दोस्तों, इस तरह से धीरे धीरे करके, अब इकट्ठा मत पानी डालिएगा, नहीं तो अंदाज़ा नहीं लग पाएगा। और मेरा पेस्ट बन गया है मसाले के। और इधर देखिए परवल भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब परवलों को मैं निकाल लूँगी और जो तेल बचेगा उसी तेल में मैं एक बड़ी इलायची डाल दिया है और थोड़ा सा दालचीनी डाल दिया है और इसमें वो मसाला पेस्ट मैंने डाल दिया है। अब मसाले को तब तक भूनना है जब तक कि अच्छी सी खुशबू ना आने लगे मसाले की भूनने की। और अगर आप बिगनर हो तो आपके लिए तो ये देखना इजी ये होगा कि अगर आपको खुशबू से समझ में नहीं आए तो जब देखिएगा कि ऑयल सेपरेट होने लगा है और मसाला कढ़ाई में चिपक नहीं रही है, तब समझ जाइएगा कि मसाला बहुत अच्छे से भून के रेडी हो गया है।
और जब मसाला भुन गया है तब मैंने उसमें जो है फेंटा हुआ दही डाल दिया है और इसको भी जो है थोड़ी देर तक भूनना है कि जब तक दही जो है अपनी घी ना छोड़ने लगे। और मैंने साथ में ही थोड़ा सा शक्कर और नमक डाल दिया है। और जब मसाला अच्छे से भुन गया तो मैंने फ्राई किया हुआ परवल उसमें डाल दिया है, 2-4 हरी मिर्च डाल दिया है। और इसको भी 2-3 मिनट तक अच्छे से चला चला के भूनना है ताकि मसाला खूब अच्छे से परवल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। इसमें एज if ज़्यादा ग्रेवी होती नहीं है तो इसीलिए बहुत ज़्यादा पानी चाहिए नहीं, थोड़ा सा पानी डाल दिया ताकि परवल अच्छे से कुक हो जाए। और ये ढक के रख दिया मैंने जब तक परवल अच्छे से कुक ना हो जाए। और आप अच्छे से दबा के चेक कर सकते हो कि परवल गल गया है कि नहीं। और ये देखिए कितना यम सा सब्जी बन के तैयार हो गया है। दोस्तों अगर पहले आपने ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार ट्राई करिएगा ज़रूर। और ये गरम-गरम राइस के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों ये देखिए कितनी यम सी रेसिपी है। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो एक लाइक दीजिएगा और अगर आप न्यू हो मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इस वीडियो को अपने फैमिलीज़ एंड फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय।